Hello everyone, welcome to my YouTube channel Srijan Navachar. मैं अर्चना शुक्ला, कक्षा चार की संस्कृत की Karya Pustika, गणित की Karya Pustika, अंग्रेजी की Karya Pustika, हिंदी की Karya Pustika के बाद Karya Pustika ParyavaranLesson का तीसरा पाठ लेकर उपस्थित हूँ। नीचे दिए गए दोनों घरों को देखिए और प्रश्नों का उत्तर दीजिए। अब ये रानी का घर है जो आपको बांस पे बना दिख रहा होगा और ये शालिनी का घर है। एक बाढ़ प्रधान घर दिख रहा है और एक बर्फ प्रधान घर दिख रहा है। अब प्रश्न को घर कौन से क्षेत्र में है? घर बाढ़ प्रभावित क्षेत्र में है। रानी का घर बांस के खंभे पर क्यों बना होगा? वह जिस क्षेत्र में रहती है वहाँ अत्यधिक बारिश होती है, इसलिए बांस के खंभों पर घर बनाया गया है, जिससे ज़मीन से काफ़ी ऊंची या काफ़ी ऊंचे रहते हैं, घर में पानी नहीं भरता है। शालिनी का घर कौन से क्षेत्र में है, विवरण दीजिए। तो शालिनी का घर बर्फ प्रधान क्षेत्र में है। यहाँ पर घर झोपड़ी आकार में बनाया जाता है, जहाँ बर्फ फिसल कर गिर जाती है, बर्फ ऊपर जमी भी रहती है तो भी घर सुरक्षित और गर्म रहता है। रानी के समान घर में रहने वालों को क्या-क्या ध्यान रखना चाहिए? रानी का घर बांस के खंभों पर बना है तो मजबूती का ध्यान रखना चाहिए, कीड़े मकोड़े से सावधान रहना चाहिए। शालिनी का घर बनने में कौन सी चीज़ों का इस्तेमाल हुआ होगा? शालिनी का घर ईंट, सीमेंट, लकड़ी आदि सामग्रियों का प्रयोग किया गया है। रानी और शालिनी के घर की छत में क्या अंतर है? रानी और शालिनी के घर की छत ढालू एक जैसी है, पर एक की छत बांस की, दूसरे की छत सीमेंट की है। नौका घर का इस्तेमाल कैसी जगह पर किया जाता है? जहाँ पर झील होती है वहाँ ऐसा घर देखने को मिलता है। क्या आपको नौका घर में रहना अच्छा लगेगा? हाँ, जब मैंने देखा कि लोग इसमें टहलते हुए रह सकते हैं तो बहुत अच्छा लगा। आपने कहाँ कहाँ तंबू लगे हुए देखे हैं? बहुत जगह पर। आसपास में जो गरीब हैं वह मेले में जहाँ बाढ़ आती है वहाँ जब रहने का संकट हो तो तंबू दिखाई पड़ता है। मान लो आपको तंबू में दो दिन अकेले रहना है और कुछ ज़रूरी चीज़ें लेकर जाना है तो आप कौन-कौन सी चीज़ें लेकर जाएंगे? खाने का सामान, कपड़े, टॉर्च, माचिस आदि जो आपको बहुत ज़रूरी है। तंबू आपके घर में किस तरह अलग है? तंबू और घर में बहुत फ़र्क है। घर एक स्थायी व्यवस्था है जबकि तंबू अस्थायी व्यवस्था है। घर सुरक्षित जगह है, यह मजबूत होता है। नीचे दिखाए गए घर किन क्षेत्रों में पाए जाते हैं, इनकी विशेषताएं लिखिए। ऐसे घर आमतौर पर उत्तरी हिस्से में पाए जाते हैं जहां बर्फ बहुत पड़ती है। इनकी विशेषता यह है कि ठंड से हमें बचाते हैं। दिए गए दोनों घरों को देखिए और प्रश्नों को उत्तर दीजिए। चित्र में दिखाया गया घर किससे बना है? यह घर घास फूस एवं मिट्टी से बना है। और ये घर कहाँ पाए जाते हैं? तो रेगिस्तान में।
चित्र में दिखाया गया घर अधिकतर कहाँ देखने को मिलता है? ऐसा घर अक्सर महानगरों में बनाया जाता है। बहुमंजिला इमारतें क्यों बनाई जाती हैं? तो सबसे बड़ी बात है कि अब धीरे धीरे लोग शहरों की तरफ भाग रहे हैं तो जगह कम होती जा रही है, तो जिससे कम स्थान पर ज़्यादा लोग निवास कर सकें। इनमें ऊपर नीचे जाने के लिए लिफ्ट का प्रयोग हम करते हैं। हमें हर क्षेत्र में अलग अलग तरह के घर देखने को मिलते हैं। इसके पीछे क्या क्या कारण है? जिसका प्रमुख कारण भौगोलिक स्थिति है, यानी इसका प्रमुख कारण है आपका भौगोलिक स्थिति। जैसी परिस्थितियां जहां पाई जाती हैं वही आधार लेकर घरों का निर्माण होता है। अंतर बताइए गांव के घर और शहर के घर। सुविधाएं, यहाँ शुद्ध हवा एवं शुद्ध आहार होता है। गांव के घर कम मजबूत होते हैं, अगर मजबूती की बात करें। यहाँ पर स्थान कम, लोग ज़्यादा होने से वातावरण प्रदूषित होता है। यहाँ की इमारतें सालों साल चलती हैं। अब बात कमरे की कर लें, यहाँ पर कमरे कम स्थान अधिक होते हैं, यानी खुलापन ज़्यादा होता है। यहाँ पर कमरे ज़मीन के एवज़ में अधिक होते हैं। कचरा ले जाने की व्यवस्था, तो गांव में कचरा ले जाने की व्यवस्था नहीं होती, यहाँ ले जाने की व्यवस्था नहीं है। यहाँ प्रतिदिन ले जाते हैं। घर बनाने के लिए उपयोग की जाने वाली चीज़ें मिट्टी, घास फूस आदि होता है, जबकि शहर में सीमेंट, मोरंग, ईंट आदि चीज़ों से बनाया जाता है। लोगों को गांव से शहरों की ओर जाने की आवश्यकता किन किन परिस्थितियों में पड़ती है? गांव में रोजगार का अभाव है, शिक्षा की सुविधा नहीं है, चिकित्सा व्यवस्था ठीक नहीं है। यही कारण है कि लोग शहर की तरफ भाग रहे हैं। आपके घर में आ, किस प्रकार का कचरा होता है, आप उसे कैसे अलग अलग कर सकते हैं? हमारे यहाँ सूखा एवं गीला कचरा होता है, दोनों को अलग अलग डिब्बों में डालते हैं, यानी डस्टबिन अलग अलग प्रयोग करते हैं। तालिका में दी गई वस्तुओं में से जिन चीज़ों से खाद बन सकती है उन पर सही का निशान लगाएं। तो देखिए यहाँ पर जिससे खाद बन सकती है उस पर निशान लगा है। रसोई के कचरे को खाद में बदलने के लिए आवश्यक कदम नीचे दिए गए हैं। तो देखिए इसमें हमारा कौन सा सही है, आ सही है, उसको क्रम में लगा लें। कैसे बने घर में, आगे देखिए कि सूखे कचरे के निस्तारण में फोर are यानी रीयूज़, रिफ्यूज़, रिड्यूज़ और रिसाइकिल का विवरण लिखिए। तो यहाँ देखिए पुनः उपयोग, वस्तुओं को पुनः उपयोग में लाना, इसको हम कहते हैं रीयूज़। और रिड्यूज़ यानी होता है वस्तुओं को कम बर्बाद करना या कूड़ा कम करना। रिफ्यूज़ का मतलब होता है जिसको हम मना कर दें कि प्लास्टिक से बने सामान का प्रयोग नहीं करना है। और पुनः निर्माण, रिसाइकिल, अपशिष्ट पदार्थों को गलाकर पुनः प्रयोग में लाना।
नीचे दी गई चीज़ों में से कौन-कौन सी चीज़ों को आप रीयूज़, रिड्यूज़ और रिसाइकिल कर सकते हैं, इस आधार पर वर्गीकृत कीजिए। तो यहाँ पर देखिए कई चीज़ें ऐसी हैं दो तीनों में आ जाएंगी और कई चीज़ें ऐसी हैं जो किसी में नहीं आएंगी, उसके आधार पर आप कर लें। प्लास्टिक की थैली को फोर आर पद्धति में किस तरह से उपयोग किया जा सकता है? तो उसी थैली को बार-बार इस्तेमाल करके, थैली का प्रयोग ना करके, थैली का कम प्रयोग करके, पुनर्चक्रण करके। कैसे बने घर? आपके घर का कूड़ेदान जब भर जाता है तो घर के सदस्य क्या करते हैं? तो वह बाहर जो सफाई कर्मी गाड़ी लेकर आता है उसमें डाल देते हैं। कचरा ले जाने वाला आदमी कचरा लेकर कहाँ जाता है? वह शहर से बाहर जो स्थान बनाया गया है वहाँ लेकर जाता है। अगर कचरा उठाने वाला कचरा उठाने का काम न करे तो क्या होगा? चारों तरफ गंदगी एवं बदबू फैल जाएगी, लोग बीमार हो जाएंगे क्योंकि मक्खियाँ एवं मच्छर हो जाएंगे। घर के आसपास की जगह साफ सुथरा रखना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि अगर सफाई नहीं रखी गई तो मच्छर मक्खियाँ अनेक बीमारी लेकर आएंगे। दैनिक जीवन में आप कौन-कौन से ऐसे काम करते हों जिससे कम से कम कचरा उत्पन्न हो? किन्हीं तीन सुझावों को लिखिए। कचरा कम करना हो तो फोर are का प्रयोग जीवन में ज़रूर अपनाएं।